नमस्कार किसान भाइयों, हमारे चैनल Tractor Mitra में आपका स्वागत है। आज हम रिव्यू करने वाले हैं प्रीत चालीस उनचास का। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं इस ट्रैक्टर के इंजन से। प्रीत चालीस उनचास में चालीस एच पी का फोर स्ट्रोक डीआई इंजन दिया गया है, जिसकी क्यूबिक कैपेसिटी दो हज़ार आठ सौ बानवे है। यह इंजन 2200 रेटेड आरपीएम पर काम करता है। यह एक तीन सिलेंडर इंजन है और इसमें बॉश कंपनी का इनलाइन फ्यूल पंप दिया गया है। वहीं बात करें इस ट्रैक्टर के कूलिंग सिस्टम की, तो इस ट्रैक्टर में वाटर कूल्ड इंजन आता है। इस ट्रैक्टर में सिंगल और डुअल दोनों क्लच का ऑप्शन दिया गया है, जिसे आप अपनी सहूलियत के हिसाब से चुन सकते हैं। बात करें इस ट्रैक्टर के एयर क्लीनर की, तो इस ट्रैक्टर में ड्राई टाइप का बड़ा एयर क्लीनर दिया गया है। इस ट्रैक्टर में ब्रेक्स में आपको ड्राई डिस्क ब्रेक और ऑयल इमर्स्ड डिस्क ब्रेक दोनों का ऑप्शन मिल जाता है, जिनमें से कोई एक आप चुन सकते हैं। वैसे किसान भाइयों को बदलते ज़माने और सुरक्षा को देखते हुए ऑयल इमर्स्ड डिस्क ब्रेक ही लेने चाहिए, क्योंकि यह ब्रेक तेल में डूबे होते हैं तो यह ब्रेक चिपकते नहीं हैं और इनकी लाइफ ड्राई डिस्क ब्रेक से ज़्यादा होती है और इनका मेंटेनेंस खर्च भी कम होता है। बात करें इस ट्रैक्टर के गियर बॉक्स की, तो प्रीत कंपनी ने स्लाइडिंग मेस और कांस्टेंट मेस दोनों का कॉम्बिनेशन करके एक गियर बॉक्स बनाया है, वह इस ट्रैक्टर में दिया गया है। गियर बॉक्स के बाद वहीं बात करें इस ट्रैक्टर के ट्रांसमिशन की, तो इस ट्रैक्टर में आठ आगे के और दो पीछे के गियर दिए गए हैं। इस ट्रैक्टर में मैनुअल और पावर दोनों टाइप के स्टीयरिंग का ऑप्शन दिया गया है। इस ट्रैक्टर की आगे की अधिकतम स्पीड इकतीस दशमलव नौ जीरो किलोमीटर पर आवर है, जो कि ढुलाई के कामों के लिए बहुत ही बेहतर है। और इसकी पीछे की अधिकतम स्पीड तेरह दशमलव आठ छः किलोमीटर पर आवर है। वहीं बात करें इस ट्रैक्टर की पीटीओ की, तो प्रीत चालीस उनचास में चौंतीस एच पी की सिक्स स्प्लाइन वाली पीटीओ दी गई है, जो 540 आरपीएम पर काम करती है। इस ट्रैक्टर में automatic depth and draft control के साथ 1800 किलोग्राम की लिफ्ट कैपेसिटी दी गई है। साथ ही इस ट्रैक्टर में सड़सठ लीटर का फ्यूल टैंक दिया गया है। यह ट्रैक्टर टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव दोनों के ऑप्शन के साथ आता है। टू व्हील ड्राइव में आगे के टायर छः सोलह के और पीछे के टायर तेरह छः अट्ठाईस के आते हैं। वहीं फोर व्हील ड्राइव में इसके आगे के टायर आठ अट्ठारह के और पीछे के टायर तेरह छः अट्ठाईस के आते हैं। अब बात करते हैं इस ट्रैक्टर की डायमेंशंस की, तो इस ट्रैक्टर की कुल लंबाई तीन हज़ार सात सौ मिलीमीटर है और इसकी कुल चौड़ाई एक हज़ार सात सौ पैंसठ मिलीमीटर है।
इस ट्रैक्टर की ऊंचाई 2255 मिलीमीटर है और इसका ग्राउंड क्लियरेंस 410 मिलीमीटर है। वहीं बात करें इस ट्रैक्टर के टर्निंग रेडियस की, तो इस ट्रैक्टर का टर्निंग रेडियस बिना ब्रेक के तीन दशमलव तीन पाँच मीटर यानी कि तीन हज़ार तीन सौ पचास मिलीमीटर है और इस ट्रैक्टर का व्हील बेस दो हज़ार पिचासी मिलीमीटर है। प्रीत चालीस उनचास का कुल वज़न दो हज़ार पचास किलोग्राम है। प्रीत चालीस उनचास टू व्हील ड्राइव की कीमत चार लाख अस्सी हज़ार रुपये से पाँच लाख दस हज़ार रुपये के बीच है और फोर व्हील ड्राइव की कीमत पाँच लाख चालीस हज़ार से पाँच लाख नब्बे हज़ार रुपये के बीच है। किसान भाइयों, आप सभी से एक छोटी सी विनती है कि आपको हमारी वीडियो में कोई भी कमी नज़र आए तो हमें प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताया करें। और आप में से जो भी भाई वीडियो को डिसलाइक करते हैं वह प्लीज़ हमें कमेंट करके बता दिया करें कि आपको हमारी वीडियो में क्या कमी नज़र आई जिसके कारण आपने डिसलाइक किया, ताकि हम उन कमियों को सुधार के आपको एक अच्छी वीडियो प्रोवाइड कर सकें। यही एक छोटी सी प्रार्थना है। बाकी अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, पसंद नहीं आई हो तो डिसलाइक करना, पर कारण ज़रूर बताना और वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। धन्यवाद।